Hello everyone, Mallika kitchen Khaas में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं बनाने वाली हूँ सभी की all time favourite vanilla ice cream. चाहे कोई सा भी सीज़न हो, आइसक्रीम तो हम सभी की फेवरेट होती है और इसे मैं बहुत ही आसान तरीके से बनाऊँगी जिससे आप भी इसे घर में बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले यहाँ पर हमने ले लिया है मिक्सर का जार और अब मैं उसमें डालने जा रही हूँ मलाई। यहाँ पर मैंने देखिए बड़ी कटोरी से भरकर मलाई लिया है, यानी कि एकदम फ्रेश मलाई है और दो दिन से ज़्यादा पुरानी मलाई हमें नहीं लेना है। तो हमने जिस कटोरी से मलाई लिया है उसी कटोरी से मैं डालने जा रही हूँ यहाँ पर एक कटोरी भरकर दूध, यानी कि फुल क्रीम मिल्क है ये, हमें मलाई नहीं निकालनी है और सब चीज़ें हमें सेम क्वांटिटी में लेना है। और उसी क्वांटिटी से मैंने लिया है यहाँ पर एक कटोरी भरकर मिल्क पाउडर और मिल्क पाउडर का टेस्ट इसमें बहुत ही अच्छा आता है। और अब मैं डालने जा रही हूँ इसमें एक कटोरी भर के शक्कर का भूरा। यहाँ पर हमें शक्कर का भूरा ही यूज़ करना है। तो अब आप यहाँ पर डालें एक चम्मच वेनिला एसेंस, चाहे तो आप अपनी पसंद का कोई सा भी एसेंस इसमें डाल सकते हैं, जो भी फ्लेवर आपको पसंद हो। और शक्कर का भूरा ना हो तो आप शक्कर को भी पाउडर बनाकर इसमें डाल दीजिए, लेकिन खड़ी शक्कर नहीं डालते क्योंकि कई बार खड़ी शक्कर डालने से हमारी आइसक्रीम में बर्फ़ आ जाती है, जो कि आप बोलते हैं कि आइस क्रिस्टल आता है, वो इसी वजह से आता है। तो आप शक्कर का भूरा ही यूज़ करें और आप सभी को एक साथ ग्राइंड कर लें मिक्सर में। तो अब हमने सभी चीज़ों को मिक्सर में एक साथ ग्राइंड किया और ये देखिए कितने अच्छे से आइसक्रीम का पेस्ट बन के तैयार हुआ है। ये बहुत ही क्रीमी लग रहा है, देखिए मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए कितना अच्छा इसका पेस्ट एकदम गाढ़ा और कितना क्रीमी लग रहा है। तो अब हम इसे एयर टाइट कंटेनर में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो हमारा आइसक्रीम का बेटर बना है, जो पेस्ट बनाया हमने, वो कितना स्मूथ दिख रहा है और इसका टेक्सचर भी बहुत ही क्रीमी लग रहा है। और आइसक्रीम जमाने के लिए हमेशा एयर टाइट कंटेनर का ही यूज़ करें, जिससे उसमें बिल्कुल भी आइस क्रिस्टल नहीं आता है। तो मैं यहाँ पर इसे ऐसे ही ढक्कन लगा रही हूँ। आप चाहे तो इसमें ऊपर से पॉलीथीन लगा सकते हो या फिर सिल्वर फॉइल लगा सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पर इसे ऐसे ही ढक्कन डायरेक्टली लगा रही हूँ। और ओवरनाइट के लिए या फिर सात से आठ घंटे के लिए हमें इसे डीप फ्रीज़र में जमने के लिए रखना है। तो अब हमारी आइसक्रीम बन के रेडी है। मैंने ओवरनाइट के लिए इसे फ्रीज़र में रखा था, इसे मैं आपको खोल कर दिखाती हूँ। और ये देखिए कितनी अच्छी दिख रही है हमारी आइसक्रीम, इसमें बिल्कुल भी आइस नहीं आया, ज़रा सा भी बर्फ़ इसमें ऊपर से नहीं आई है। और ये देखिए मैं आपको निकाल कर भी दिखाती हूँ। तो यहाँ देखिए कितना क्रीमी क्रीमी टेक्सचर आया हमारी आइसक्रीम का। तो आइसक्रीम को सर्व करने के लिए मैंने यहाँ पर आइसक्रीम कोन लिया है। आप अपनी पसंद से इसे किसी भी तरह से सर्व कर सकते हो। इस तरह से कोन में आइसक्रीम खाने से थोड़ी सी मार्केट वाली फीलिंग भी आती है और बच्चे भी इसे खाकर बहुत ही खुश हो जाते हैं। तो ये देखिए कितनी अच्छी दिख रही है हमारी आइसक्रीम। और इसे मैं ऊपर से थोड़ा सा इसमें स्प्रिंकल्स डाल रही हूँ जिससे ये और भी ब्यूटीफुल दिखेगा। ये देखिए इस तरह से थोड़ा सा डाल दीजिए, आपके पास ना हो तो कोई बात नहीं, ऐसे भी आप सर्व कर सकते हो। ये ऐसे भी बहुत ही टेस्टी लगती है।
तो उसी तरह से मैंने यहाँ पर तीन कोन आइसक्रीम के तैयार कर लिए और थोड़ी सी आइसक्रीम बच गई जिसे मैंने फ्रीजर में रख दिया। और इस तरह से बनी हुई आइसक्रीम खाने में बहुत ही टेस्टी होती है और कोन के साथ इसका मज़ा डबल हो जाता है। तो आप इसे एक बार ज़रूर से ट्राई करो, आपको ये बहुत ही पसंद आने वाली है। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अपना कीमती समय निकालकर आप मेरे वीडियो को देखते हैं, इसके लिए बहुत बहुत thank you. फिर मिलूँगी अगली रेसिपी के साथ।